हेलो एवरीवन और आज हम समरी करने जा रहे हैं an introduction by kamala das, जो कि 1965 में रिलीज़ हुई थी। वो भी उनके पहले पोइट्री वॉल्यूम में, जिसका नाम था समर इन कैलकाटा। तो अब इसे शुरू करते हैं। शुरुआत में कमला हमें बताती है कि उन्हें पॉलिटिक्स के बारे में कुछ भी नहीं पता है, पर उन्हें उन पावरफुल पॉलिटिशियंस के बारे में सब कुछ पता है। वो उन पॉलिटिशियंस के नाम को डेज, मंथ और वीक्स की तरह रिपीट करती हैं। फिर वो हमें बताती हैं कि वो इंडियन है, उनका रंग ब्राउन है और उनका जन्म मालाबार में हुआ। मैं तीन भाषाएँ बोलती हूँ, दो मैं लिखती हूँ और एक मैं सपने देखती हूँ। आगे वो कहती हैं कि जो लोग भी उन्हें सलाह देते हैं, उनके फ्रेंड्स वगैरह और फैमिली मेम्बर्स, कि उन्हें इंग्लिश में लिखना नहीं चाहिए, वो चाहती हैं कि वो लोग उन्हें अकेला छोड़ दें, क्योंकि जिस भी भाषा में वो लिखती हैं वो उनकी खुद की भाषा बन जाती है। आगे वो लिखती हैं कि लोगों को समझना चाहिए, वो जिस भाषा में लिखती हैं, इस भाषा में जो भी वो लिखती हैं वो अपने दुखों को और सुखों को लिखती हैं। ये भाषा उनके लिए उतनी ही ज़रूरी है जितना के लिए जितना कि शेर के लिए रोर करना और कौओं के लिए काँव काँव करना। आगे कमला कहती हैं कि वो जिस भी भाषा में लिखती हैं वो उनके अवेयर माइंड की आवाज़ है, यानी कि वो बहुत अवेयरनेस के साथ लिखती हैं। ये कोई पेड़ों की आवाज़ या फिर है ना ठंडा क्लाउड्स की जो आवाज़ होती है, स्टोन्स की आवाज़ होती है, या फिर फ्यूनरल पायर की मैं जो लकड़ियाँ चटकने की आवाज़ होती है वो नहीं है। आगे कमला कहती हैं कि जब वो थोड़ी सी बड़ी हुई, उनकी हाइट भी थोड़ी सी बढ़ गई, उनके अंदर काफ़ी सारे प्यूबिक चेंजेस देखने को मिले, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं था कि प्यार के अलावा कुछ और भी मांग सकते हैं। तो जब उन्होंने प्यार मांगा तो 16 की उम्र में वो उन्हें कमरे के अंदर लेके गया और दरवाज़ा लगा लिया। उसने उन्हें पीटा नहीं, पर उसके पूरे शरीर को ऐसा लग रहा था जैसे उसकी बुरी तरह से पिटाई हुई हो। उसे अपनी ब्रेस्ट का और वूम का वजन बहुत ज़्यादा लग रहा था, वो काफ़ी थकी हुई थी। ये कमला की अर्ली मैरिज के टुवर्ड और उस सफरिंग के टुवर्ड रिफर करता है। यहाँ वूम्ब और ब्रेस्ट का जो वेट है वो उनकी प्रेगनेंसी को दिखाता है कि कैसे उसके बाद वो प्रेग्नेंट हो गई और उनके लिए ये कितना कष्टकारी था ये दौर, ये समय। आगे कमला बताती हैं कि उन्होंने फिर ट्राउज़र्स और टी शर्ट्स पहनना शुरू कर दिया। लोगों ने उन्हें कहा और समझाया कि उन्हें एक वाइफली और विमेनली पेश आना चाहिए, उन्हें साड़ी पहननी चाहिए, उन्हें एम्ब्रॉयडरी सीखनी चाहिए, उन्हें कुकिंग करनी चाहिए, उन्हें फिट इन करना चाहिए इन सभी चीज़ों के साथ। उन्होंने कमला से कहा कि एक रोल निभाओ, कोई भी एक रोल, या तो एमी बनो या कमला बनो, और सबसे अच्छा तो ये कि माधवी कुट्टी बनो। एमी उन्हें कुछ लोग प्यार से बुलाया करते थे। माधवी कुट्टी उनका सूडो नेम था जिससे वो मलयालम में लिखा करती थीं। यहाँ जो बेटर स्टिल माधवी कुट्टी लिखा है, इसका मतलब ये है कि लोग उनको ये बता रहे हैं, कह रहे हैं कि अच्छा यही होगा कि वो अपने सूडो नेम माधवी कुट्टी से लिखें, क्योंकि लोग नहीं चाहते हैं कि कोई विमेन अपनी आइडेंटिटी इस तरीके से बनाए।
वो लोग कमला को कहते हैं कि एक सीजोफ्रेनिक या निम्फो की तरह पेश ना आए। सीजोफ्रेनिया एक बीमारी होती है जो कि मल्टीपल पर्सनैलिटी को जीते हैं। निम्फो उन लोगों को कहा जाता है जिन लोगों की अनक्वेंचेबल रोमांटिक थर्स्ट होती है। लोग उन्हें कहते हैं कि ज़्यादा तेज मत रोया करो जब तुम प्यार में जली हुई हो। वो आगे अपने एक रिलेशनशिप के बारे में बताती हैं, जो उनका अफेयर था उनके हस्बैंड के होने के बाद भी बाहर। वो उस मैन का नाम नहीं लेती हैं, वो बताती हैं कि वो एक हर आदमी जैसा आदमी ही था, एक यूनिवर्सल आदमी जिसे एक औरत चाहिए, और वो अपने आप को डिफाइन करके हर उस औरत के बारे में बताती हैं जिसे प्यार चाहिए। वो उस इंसान को या उस आदमी को उस हेस्टी रिवर की तरह बताती हैं जो बिल्कुल शांत नहीं है और समुद्र में मिलने के लिए व्याकुल है, और वो अपने आप को उस ओशन की तरह बताती हैं जो उस रिवर के इंतज़ार में है। कमला आगे बताती हैं कि वो हर किसी से पूछती हैं कि तुम कौन हो, और हमेशा जो आंसर होता है वो ये होता है कि ये मैं हूँ, आई। आगे कमला बताती हैं कि वो आदमी एक तलवार की तरह है जो अभी अपने कवर में है और छिपा हुआ है। उनका कहने का मतलब है कि हर इंसान के पास एक ताकत होती है दूसरे को हर्ट करने की, पर अभी वो तलवार छिपी हुई है, अभी वो निकली नहीं हुई। आगे वो खुद को आए कह के प्रोनाउंस करती हैं और अपने साथ साथ इस दुनिया की हर उस महिला की ओर इशारा करती हैं जो आधी रात को 12 बजे किसी स्ट्रेंज से होटल में बैठकर ड्रिंक लेती है क्योंकि वो लोनली है। ये मैं ही हूँ जो हंसती है या प्यार बनाती है और, और बाद में इस पर शेम भी फील करती है और बोलती है कि ये मैं ही हूँ जो अपने ही बचपन में अपने थ्रोट में रैटल अटका कर मर गई। आगे वो कहती हैं कि मैं ही सिनर हूँ यानी पापी हूँ, मैं ही सेंट हूँ यानी कि साध्वी हूँ, मैं ही प्यार हूँ, मैं ही धोखा हूँ। आगे वो कहती हैं कि मेरे भी वही जॉय हैं जो तुम्हारे हैं और वही पेन हैं जो तुम्हारे हैं। वो खुद को अंत में आए कह के बताती हैं। वो यहाँ पर एक यूनिवर्सल ह्यूमन बीइंग को दर्शा रही हैं। हम सभी के पास प्यार करने की, हर्ट करने की, धोखा देने की शक्ति है और हम सभी एक ही जैसे हैं। तो ये थी समरी। अगर आपको ये समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप कोई क्वेरी है या फिर आपको कोई सजेशन देने है कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊँ, तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much.